वन लाख यूएस डॉलर का Bitcoin जाएगा कि नहीं, मतलब हंड्रेड के यूएस डॉलर का Bitcoin जाएगा कि नहीं, अ, तो ये एक बड़ा सवाल है। आप सबके दिल में ये क्वेश्चन घूम रहा होगा, खासकर अभी जो Bitcoin ने एक पॉजिटिव मूव बनाई है, which is very surprising to be honest. September generally Bitcoin के लिए अच्छा नहीं होता है, बट इस बार तो थोड़ा सा ये उल्टा हो गया है। मतलब सितंबर इज, इज बहुत बड़े मार्जिन से तो नहीं, बट एटलीस्ट 1.16% के आसपास जो है, अ, सितंबर के अंदर हम हरियाली देख रहे हैं, क्योंकि शायद टोकन 2049 भी आ रहा है, तो टोकन 2049, अ, अ, यू नो, और जो फेडरल रिजर्व का जो रेट कट है उसके अनाउंसमेंट भी, और, और इस टाइम पता है फेड के सामने दुविधा क्या है? फेड की दुविधा ये है कि यार point, uh, two five basis point से रेट कट करें या point five zero basis point का रेट कट करें। अब उनको ये लग रहा है कि रेट कट थोड़ा बड़ा कर देते हैं, मतलब, अ, और अगर ये, क्योंकि एक, अ, जो वहाँ का जो बहुत प्रोमिनेंट अखबार है अमेरिका का, उसने ये आर्टिकल छाप दिया कि, अ, फेड के अंदर ये कंफ्यूजन चल रही है, तो उसके बाद ये बुलिश मोमेंटम बना। तो मैं इसको पूरा डिटेल में कवर करूँगा and then will try to figure out कि क्या हंड्रेड के by the year end cross करेगा नहीं करेगा, इसको लास्ट में हम डिस्कस करते हैं। तो फिर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन भी दूँगा, though it won't be a financial advice, ठीक है। चलो डिस्कस करते हैं। देखो सबसे बड़ी बात पता है क्या है, लास्ट क्वार्टर हमेशा Bitcoin के लिए अच्छा होता है। क्वार्टर फोर, क्वार्टर फोर का मतलब है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। इसमें ना अच्छा भी होता है। रिटर्न देखो जरा, अक्टूबर लास्ट ईयर 57% का रिटर्न था, 2020 में 170% का रिटर्न था, अ, 2017 में 250, मतलब जब रिटर्न आता है तो बड़ा रिटर्न था। शायद 2021 ही एक ऐसा साल था, क्योंकि 2020 में इतना बड़ा रिटर्न था तो 2021 में कोई खास रिटर्न नहीं था, क्योंकि पिछले साल बहुत बड़ा रिटर्न हो गया था। तो प्रॉब्ली क्वार्टर फोर के अंदर अच्छा करता है Bitcoin, राइट। और क्वार्टर थ्री हमेशा ही ऐसा एवरेज आता है। और सितंबर का महीना अगर हम देखें ना पिछले 10 साल की हिस्ट्री में, तो सितंबर का महीना हमेशा ही बुरा होता है Bitcoin के लिए, बट इस साल चलो ठीक है 1.16% का रिटर्न है, but October is always good for Bitcoin. आप देख सकते हो डबल डिजिट में और काफी मार्जिन से काफी रिटर्न्स होते हैं। तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर हमेशा Bitcoin के लिए अच्छा होता है। तो एक तो ये बड़ा रीजन है कि most analyst believe that you know Bitcoin should go to hundred K, hundred K US dollar, मतलब ये बहुत बड़ी फिगर है, साइकोलॉजिकल भी बहुत बड़ी फिगर है। ये बहुत लोग कई सालों से तपस्या कर रहे हैं जैसे कि इस फिगर को देखने के लिए। एक मेंटल एक वो होता है कि यार ठीक है Bitcoin is like hundred K, एक दुनिया में एक आवाज जाएगी कि अच्छा Bitcoin, uh, you know has reached hundred K, और बहुत सारे लोगों की अटेंशन इस पे जाएगी। ऑब्वियसली ये फिगर एक, एक मेंटल वो है। तो अब बहुत एनालिस्ट का ऐसा बिलीव क्यों है, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो कह रहे हैं यूएस का इलेक्शन हो, you know it really doesn't matter कि कौन जीते, बट हाँ ऑब्वियसली Donald Trump जीतता है तो definitely it will be like super bullish moment for Bitcoin. Kamala Harris भी ना ऑल्ट कॉइन्स के लिए पॉजिटिव नहीं है ओवरऑल उसकी, लेकिन जो टीम है Bitcoin को लेके वो भी कंफर्टेबल है, कोई इशू नहीं है, क्योंकि उसकी कई ऐसी, अ, यू नो सपोर्टिंग एंटिटीज हैं जो Bitcoin के अंदर डोनेशन ले रही है। वो डायरेक्टली नहीं ले रही, लेकिन उसकी कुछ एंटिटीज हैं जो कमला हैरिस को सपोर्ट करती हैं, वो Bitcoin के अंदर डोनेशन एक्सेप्ट कर रही है, ठीक है। तो एक तो ये फैक्ट है, समझ लो कि रियली डजेंट मैटर।
कई एनालिस्ट, बड़े-बड़े नाम हैं इनफैक्ट यहाँ पे जो, जो यहाँ पे ये कह रहे हैं, स्वान Bitcoin के, अ, स्टीवन लुप्का हैं, बड़े-बड़े एनालिस्ट हैं, बर्नस्टीन है, यू नो, और, अ, कई लोगों का मानना है कि you know Bitcoin is unstoppable, hundred K is there. पता है क्या है रीजन क्या है? देखो एक ना ये एक और रीजन बताता हूँ। ये वॉल स्ट्रीट जर्नल ने ये एक, अ, आर्टिकल छाप दिया। एक आर्टिकल का नाम है the Fed rate cut dilemma, start big और स्मॉल। मतलब उसको फेड को ही लग रहा है कि यार, अ, क्योंकि inflation is close to 2.5% के आसपास आ गई, ठीक है। अब वो कह रहा है कि बड़ा लीप लेते हैं, बड़ा रेट कट करते हैं या, या छोटा रेट कट करें। देखो बड़ा रेट कट उन करने का उनको थोड़ा सा लग रहा है कि अगर हम 0.50 बेसिस पॉइंट का करते हैं तो मार्केट में कहीं ये ना जाए कि यार अचानक market was expecting 0.25 basis point का रेट कट, लेकिन अ, ये कर दिया 0.50, तो क्या कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम तो नहीं है इकोनॉमी में? तो कई बार क्या होता है जब बहुत बड़ा रेट कट एकदम कर दो ना तो भी मार्केट के अंदर एक सेंटीमेंट जाता है कि यार कुछ गड़बड़ है इकोनॉमी में, एंड फेड को वो पता है, तो उन्होंने ये बड़ा रेट कट करके मार्केट को बचाने की कोशिश करी है। ग्रेजुअल में क्या होता है कि ठीक है, जैसे मार्केट के अंदर सेंटीमेंट है वैसे वैसे फेड ने रेट कट करा। अब ये डायलेमा में है। देखिए ओवरऑल क्या होता है कि जब रेट कट का मतलब क्या है? रेट कट का मतलब है कि लिक्विडिटी बढ़ना। मार्केट में जब लिक्विडिटी बढ़ती है तो ऑब्वियसली यू नो उसका इंपैक्ट आता है। ऑलरेडी उसका इंपैक्ट आना शुरू हो गया बाय द वे। अगर आप देखो stock market पे, एस एंड पी 500 पे, gold is at it all time high, जिसको मैं आगे अभी कवर करूंगा, तब आपको मैं फिगर आउट बताने की कोशिश करूंगा कि एक्चुअली है क्या। देखो अ, इस टाइम जो बेटिंग मार्केट है, आप ये देखो बेटिंग मार्केट कितनी बड़ी है यार। 1 2 3 4 5 6 7 ती, 3 करोड़ 40 लाख लोगों ने ये बेट किया है कि 25 बेसिस पॉइंट, अ, से रेट कट होगा। ल-, अ, ठीक है, अ, सॉरी यहाँ पे किया है, अ, 3 करोड़ 70 लाख लोगों ने, और करीब चौवन लाख ग्यारह हजार लोगों ने बोला कि 35% रेट कट होगा, और 35% लोगों ने बोला है कि 50 बेसिस पॉइंट, सॉरी, और 64% लोगों ने बोला कि 25 बेसिस पॉइंट जो है वो रेट कट होगा। तो अभी भी fif-, 25 बेसिस पॉइंट का ही रेट कट एक्सपेक्ट कर रहे हैं लोग, बट ये फिगर जो पहले कभी जीरो हुआ करती थी, बहुत नकली, आज की डेट में 35%। अब देखो ये, अ, कब तक ये होता है। तो मार्केट भी वे कर रही है कन-, थोड़ा सा कि 50 बेसिस पॉइंट के भी चांसेस है, और अगर ऐसा होता है तो बूम, क्योंकि सिर्फ इस बात पे मार्केट के अंदर एक पॉजिटिव सेंटिमेंट आया, तो अगर वो हो गया तो देन डेफिनेटली राइट। और आप ये देख सकते हो कि bond, stock, gold, they are all, all time high. मैं इसको थोड़ा चार्ट में दिखाता हूँ। देखो ऑल टाइम हाई पे है इस टाइम, गोल्ड क्रॉस कर गया है, S and P 500 all time high के आसपास है, और Bitcoin अपने ऑल टाइम हाई से बहुत नीचे, Bitcoin, Bitcoin यहाँ पे है, but overall gold and S and P 500 doing well purely because of this news के मार्केट के अंदर लिक्विडिटी इंजेक्शन होने वाला है। तो इन जैसे लिक्विडिटी इंजेक्ट होती है तो ऑब्वियसली वो already gold and S and P 500 are, are, are at all time high. Gold in fact इसलिए भी बढ़ता है देखिए कि कहीं ना कहीं ना उसको, अ, माना ये जाता है कि गोल्ड इसलिए बढ़ रहा है कि अनसर्टेनिटी है मार्केट के अंदर अभी भी, क्योंकि जो हमने पीछे भी मैंने आपको जो कल परसों की जो न्यूज़ अगर आपने देखी होगी तो काफ़ी सारी कंपनीज बैंकरप्ट हुई हैं, काफ़ी सारी कंपनीज ने बैंकरप्सी फाइल की है और यूएस के अंदर काफ़ी सारा जॉब लॉस भी हुआ है। जो फिगर स्टैटिस्टिक्स वो दिखाती है गवर्नमेंट और जो एक्चुअल ग्राउंड पे जो रियलिटी है उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है, ठीक है। तो ये है। उसके बाद देखो माइक्रो स्ट्रेटजी, वो कुछ नहीं घबरा रहा, वो लड़का कह रहा है भाई, माइकल सेलर कह रहा है कि भैया मैं तो Bitcoin खरीदूंगा। उसने और 1.1 billion US dollar worth of bitcoin खरीदे खरीद लिए। अब माइकल सेलर के पास 14 billion US dollar worth of bitcoin है। चार साल पहले उसने अपनी जर्नी शुरू करी थी और आज देखो वो कहाँ पहुंच गया। अगर मैं देखूं कि देखो उसने दो लाख चवालीस हज़ार आठ सौ Bitcoin है उसके पास, और ये देखो कि उसकी जो नौ नाइन पॉइंट फोर बिलियन के आसपास उसकी वो बाइंग थी और आज के डेट में जो वैल्यू फोर्टीन बिलियन, ऑलमोस्ट मोटा मोटा पाँच बिलियन की वो प्रॉफिट पे है। अ, इतना Bitcoin उसके पास कि उसकी जो टोटल मार्केट कैप है उसका 51% तो Bitcoin ही है उसके पास, और उसके बाद अलावा उसका जो टोटल Bitcoin की सप्लाई है, सबसे बड़ी जो सप्लाई आज के डेट में जो होल्ड करता है एज अ कॉर्पोरेट वो माइक्रो स्ट्रेटजी होल्ड करता है। नॉन ईटीएफ अगर कोई कंपनी है तो वो होल्ड करती है। तो आप ये देख सकते हो one point one six six percent, right. तो ये है माइक्रो स्ट्रेटजी। अगर माइक्रो स्ट्रेटजी की बात करूँ, देखो आप घबराते रहते हो ना, देखो माइक्रो स्ट्रेटजी की हिस्ट्री देखो। उसने माइक्रो स्ट्रेटजी ने ढाई सौ मिलियन यूएस डॉलर डाले थे जब वो Bitcoin ग्यारह हज़ार डॉलर पे था। फिर उसने डाले एक सौ पचहत्तर मिलियन जो दस हज़ार डॉलर पे था। फिर उसने छह सौ पचास मिलियन डाले जब इक्कीस हज़ार डॉलर पे था। आप ये देख सकते हो कि उसने हर लेवल पे पैसा डाला है। हाईएस्ट उसने पैसा पैसा पता कब डाला है? सिक्सटी एट थाउजेंड यूएस डॉलर पे आठ सौ इक्कीस मिलियन यूएस डॉलर डाले थे उसने, मतलब। और उसके बाद सिक्सटी से अब ये देखो सिक्सटी सेवन थाउजेंड का था Bitcoin तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी थ्री मिलियन उसने डाले थे। तो आ, सो उसने वन बिलियन डाले जब Bitcoin साठ हज़ार यूएस डॉलर पे था। फिर भी उसने हाई इतने उसने ज़्यादातर पैसा जब Bitcoin अपने ऑल टाइम हाई पे था तब डाला है, मतलब काफ़ी हायर साइड पे डाला है, लेकिन फिर भी वो पाँच बिलियन यूएस डॉलर का प्रॉफिट है। तो दिस जस्ट शोज के डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग, अगर आप धीरे धीरे Bitcoin को अलग अलग लेवल्स पे खरीदते रहते हो और अगर आपका लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है, बट हाँ Bitcoin को एक्सचेंजेस पर आप ये स्ट्रैटेजी नहीं बना सकते। ये लोग तो वॉल्ट में रखते हैं, कोल्ड स्टोरेज में रखते हैं, इनके Bitcoin हैक नहीं होते। तो वो बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी लॉन्ग टर्म वेल्थ दस साल के लिए अगर प्लान कर रहे हो तो ऑब्वियसली उसको एक्सचेंज पे आप प्लान नहीं कर सकते। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ब्लैक रॉक के ना एक थीमेटिक एंड एक्टिव ईटीएफ का हेड है जे जैकब, उसने बड़ी बहुत बड़ी बात बोल दी। उसने बोला lot of investor look at Bitcoin as a potential hedge against geopolitical and monetary risk. Other investor look at it as a way to play future adoption of blockchain technology. In either case, investor must take a measured approach to Bitcoin. ठीक है ना, तो यहाँ पे है कि it is a बहुत काफ़ी सारे लोग जो हैं वो इसको हेज अगेंस्ट जियोपॉलिटिकल और मॉनेटरी रिस्क देखते हैं और ये आ रहा है जो ब्लैक रॉक के जो ईटीएफ के काफ़ी सीनियर, अ, बंदे का। सोलो माइनर, सोलो माइनर मतलब समझ लो कि सिंगल आदमी, देखो सोलो माइनर ये समझ लो एक माइनर है, ये नोड है, ये ब्लॉकचेन है। सोलो माइनिंग मतलब इसके नेग्लिजिबल चांसेस होते हैं। किसी ज़माने में एक मशीन आप लेके आते थे और उससे आप Bitcoin को माइन कर लेते थे। अब क्या होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपनी अपनी मशीन जो है उसको माइनिंग पूल में डालते हैं और माइनिंग पूल के अंदर डाल के फिर अपनी जो जो हार्डवेयर है उसकी जो कैपेसिटी है हैश जनरेट करने की उसको शेयर्ड पूल में डाल देते हैं, कंट्रीब्यूट कर देते हैं। वहाँ से फिर माइनिंग पूल के अंदर जो रिवॉर्ड आता है वो सब में बढ़ जाता है प्रोपोर्शनेटली। लेकिन सिंगल माइनर के लिए तो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है Bitcoin को माइन करना, लेकिन अब भी सिंगल माइनर जो है वो Bitcoin को माइन कर ले जाते हैं और ऐसे केसेस सुनने में आते रहते हैं। इस साल बहुत सारा है, पिछले साल भी काफ़ी थे। तो अब भी सोलो माइनर मतलब जो है वो सोचो कि अगर Bitcoin को माइन कर ले तो आज भी ये प्रॉफिटेबल है। सो या इट इज़ इट इज़ तो काफ़ी, जबकि लोगों को लगता है कि नहीं अब तो इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज आ गई हैं, ऑब्वियसली फिर भी चांसेस बहुत नेग्लिजिबल है, बट स्टिल चांसेस तो चांसेस हैं, ठीक है। और अगर हम देखें पॉली मार्केट के अंदर, पॉली मार्केट के अंदर आ, जो खबर ये है कि 84% चांसेस हैं कि donald trump अपना टोकन खुद अपना खुद का टोकन लॉन्च कर सकता है, राइट। तो यहाँ पे भी अब ये 69% पे आ गया, जो लेटेस्ट मैं देख रहा हूँ कि donald trump इलेक्शन से पहले खुद का टोकन लॉन्च कर सकता है, और अगर ऐसा होता है तो आप जस्ट इमेजिन। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने डाली। देखो Binance जवाब नहीं दे रहा है wazirx के केस में। देखो अगर मॉरिटोरियम जो है ये सपोज लोगों ने सपोर्ट नहीं करी, राइट, और चांसेस यही है कि मॉरिटोरियम को ज़्यादातर लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं और मॉरिटोरियम सबका सपोर्ट मिला नहीं और कोर्ट ने ग्रांट नहीं किया, ठीक है, कि भैया नहीं कोई छः महीने का टाइम नहीं है, हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे। तो फिर ये होगा क्या कि इसको एक बहाना मिल जाएगा और ये कह देगा कि भाई जो Binance और wazirx का जब भी डिस्प्यूट ओवर होगा तो हम पैसे देंगे, राइट। तो अब Binance और wazirx का जो केस चल रहा है, Binance की तरफ से एक बार भी सीजी ने लास्ट टाइम ट्वीट किया था कि वो wazirx को ओन नहीं करते, wazirx से उनका कोई रिश्ता नहीं है, कोई नाता नहीं, दैट्स ओके. एंड लोगों ने वो देखा भी था और उस चीज़ को एफिडेविट में एक्सेप्ट भी किया है निश्चल ने कि उन्होंने भी अपने फंड्स वापस ले लिए, वहां से crypto wazirx ने ले लिए थे और अंडर प्रोटेस्ट लिए थे, केस चल रहा है। उस केस के बारे में Binance आज की क्या स्थिति है, wazirx के ऊपर कोई एक ट्वीट या एक क्लैरिटी तो दे दें। वो एफिडेविट के अंदर अगर मैं कहता हूँ निश्चल झूठ भी झूठ बोल रहा है, तो कम से कम जो Binance है वो बोल दे कि वो झूठ बोल रहा है। एक लाइन डालने में क्या है, एक ट्वीट डालने में क्या है? क्या सीजी क्लैरिटी नहीं देता था जब सीजी होता था? ये नई मैनेजमेंट जो है ये जवाब क्यों नहीं देती? और ये जो नई मैनेजमेंट है उसको ये फील करना चाहिए कि इंडियंस के दो ढाई हजार करोड़ रुपए गए हैं। अरे भाई इंडियंस ने ही तुम्हें नंबर वन बनाया है। Binance से सवाल पूछना गलत नहीं है।
मतलब क्यों Binance बड़ा है या सीजी बहुत बड़ा है इसलिए सवाल नहीं पूछेंगे? मैं कह रहा हूँ कि निश्चल से सवाल पूछ रहे हैं, निश्चल के ऊपर एफआईआर भी कर रहे हैं, सब कर रहे हैं। Binance से भी दो सवाल तो पूछने का हक है ना। जो डिस्प्यूट है उसके बारे में क्लैरिटी देने का तो हक है ना। दो लाइनें हम उससे एक्सपेक्ट तो करते हैं ना। हमें ने तो उसको नंबर वन बनाया है। अगर आप इस चार्ट में देखो तो india से हर महीने 6.13 मिलियन लोग जाते हैं उसकी वेबसाइट पे Binance को एक्सेस करने। तो ये मेरा टेक था। तो आपका क्या टेक है एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। By this logic, by this chart, somebody shared कि भाई अगर यहाँ से जाता है और इस लाइन को दोबारा टच करता है, इस पैट, इस ट्रेंड लाइन को, तो bitcoin could be like three lakh thirty five thousand US dollar, right. उसके अलावा अगर हम देखें तो एक बहुत बड़ा you know asset manager 270 billion US dollar का रिक एडलमैन, उनका कहना है कि bitcoin could be four lakh twenty thousand US dollar by two thousand thirty and bitcoin ETF inflows are drying up. ये वरिंग साइन है, इस पे बहुत ध्यान देने का है। और ये चार्ट आप देख सकते हो कि रेड काफी दिखता है आज की डेट में। ओवरऑल Bitcoin के अंदर अब भी 17 बिलियन यूएस डॉलर आ चुका है। मतलब सोचो कि डिस्पाइट द फैक्ट कि ग्रे स्केल से 20 बिलियन यूएस डॉलर निकल चुका है। अब ना ये ड्राई अप हो रहा है। Dry up in the sense कि आप देख रहे हो कि एक तो आउटफ्लो भी ज़्यादा होता है और जो इनफ्लो भी है वो बड़ा कम है, तो this is not a good sign. तो इस पे नज़र बनी रहेगी, राइट। एंड यूके के अंदर एक खबर ये आ रही है कि यूके में एक कोर्ट केस के दौरान यूके कोर्ट ने बोला कि tether is a is a property. तो एक केस के दौरान ये ये बोला। तो वैसे भी वहाँ यूके में एक लॉ प्रपोज किया जा रहा है कि भाई crypto should be treated as property, उसको पर्सनल प्रॉपर्टी का दर्जा मिलना चाहिए, राइट। तो ये है Crypto Ki Taaza Khabar. उम्मीद करता हूँ आपको आज की कुछ खबरें पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई तो एक बारी कमेंट करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, ये रिक्वेस्ट है, ठीक है। आ, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में। और हाँ, जाते जाते thank you very much for that Sunil sir के साथ जो वीडियो बनाया था एआई पे, ओह गजब रिस्पॉन्स है, उसके कमेंट देख के देखने वाले हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो एक बार ही जाके चैनल पर जरूर देखेंगे, मैं डिस्क्रिप्शन पर लिंक छोड़ दूंगा। चलिए, with this thought, thank you very much.